नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं Anda roll business के बारे में। जी हाँ दोस्त, ये Anda roll business वाला कितना कमाता है हम एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। ये आपको कोई फेक या भ्रमित करने वाला वीडियो नहीं है। ये एक दो दिन पहले हमने जाकर एक Anda roll विक्रेता से एनालिसिस ठीक से किया है, उसे बारीकी से पूछकर आपके सामने इस बोर्ड पर बताने जा रहे हैं। ये तीन से चार मिनट का या पाँच मिनट का वीडियो हो सकता है, इसलिए वीडियो के बीच में स्किप मत करिएगा, नहीं तो एक भी स्टेप आपसे छूट जाता है तो आप समझ नहीं पाएंगे इसके बारे में। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये आपसे बार बार रिक्वेस्ट है। इसलिए हम आपका ज़्यादा समय नष्ट नहीं करने वाले हैं, हम वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त Jaiprakash Yadav, teacher and novel writer. तो चलिए जान लेते हैं कि Anda roll वाला वास्तव में कितना तक कमा लेता है। कितना तक तो सीमा नहीं है, कितना भी कमा सकता है, लेकिन वो कैसे कमाता है, कितना प्रॉफिट होता है, हम एक Anda roll के बारे में बताएंगे। देखिए, हमने दो दिन पहले एक Anda roll के बारे में वहाँ पर जाकर कुछ पूछताछ की और उसने क्या बताया। देखिए, एक Anda roll की कीमत हम बता रहे हैं, सिर्फ एक Anda roll की कीमत। एक Anda roll बनाने में उसको एक रोटी लगी, जिसका कीमत भी हम बताएंगे। उसमें दो Anda फोड़ा, ठीक, उसके बाद तेल में भुना तना तला, उसके बाद उसमें कुछ मटेरियल डाले, कुछ मसाला तथा कुछ सलाद के रूप में हरी सब्जियां भी डाली। उसके बाद तैयार करके दे दिया। हम उसे एक एक करके बारीकी से अलग अलग करके खर्च को पूछा कि कितना खर्च आया एक Anda roll को बनाने में तथा सेल कितना में किया, बस हम वही बताने वाले हैं। तो देखिए, इसी पर समझ लेते हैं। जो रोटी है वो बताइए कि दो से तीन रुपया का एक पड़ जाता है, दो या तीन रुपया का एक पड़ता है, क्योंकि वो लोग थोक में लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लेते हैं। अगर कोई सिंगल में भी लेने जाए तो तीन से चार रुपया या पाँच रुपया तक अधिक आएगा, लेकिन वो पैकेट के रूप में ज़्यादा ज़्यादा लेते हैं तो उन लोगों का अच्छी अच्छी क्वालिटी का भी दो से तीन रुपया का आ जाता है। तो देखिए, एक Anda roll को तैयार करने में पहले एक रोटी है जिसका खर्च आ गया दो या हम तीन रुपया ही मान लेते हैं, तीन रुपया आ गया। देखिए, एक यह Anda है बीच वाला, तो Andde की कीमत कितनी होती है मार्केट में, खुदरा में भी जाएंगे तो पाँच या छः रुपये की मिल जाएगी, लेकिन वो लोग थोक में ज़्यादा लेते हैं, दो चार दर्जन लेते हैं, इससे अधिक भी लेते हैं, एक पेटी भी ले लेते हैं, क्योंकि उनके पास सेलिंग है, जल्दी से सेल हो जाता है। तो यहाँ पर एक एक Anda का कीमत पाँच पाँच रुपया उसने बताया। तो ध्यान से देखिए, एक अंडे अर्थात दो अंडे का कीमत यहाँ पर हो गया दस रुपया। ठीक से समझते चलिए, हम आपको मैथ नहीं बता रहे हैं, एक Anda roll का प्रॉफिट बता रहे हैं, दस रुपया हो गया। उस पर उसने कुछ मसाला डाला, कुछ जैसे पिसा हुआ बुरादे के रूप में कुछ मसाला डाला, जिसका कास्ट हमने यहाँ पर तीन चार रुपया भी ऐड कर दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर तीन से चार रुपया भी ऐड कर दे रहे हैं। उसके बाद उस पर कुछ उसने सब्जी डाला और तेल उल भूनने में लगा, अर्थात टोटल खर्च पाँच छः रुपया भी आप उसका जोड़ सकते हैं। अर्थात आपका आगे देखिए, ये तो देखने में रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन हम क्वेश्चन नहीं बता रहे हैं। टोटल खर्च उसका आ गया था बीस बाईस, लगभग यही बीस बाईस से अधिक नहीं आया। तो उसने बताया कि बीस इक्कीस बाईस में तैयार हो जाता है, लेकिन सेल कितना का होता है? तो एक अंडा रोल मार्केट में चालीस रुपया का खूब आसानी से सेल कर देता है। नॉर्मल रूप से कहीं पर इसका रेट तो ज़्यादा है, लेकिन हम जहाँ पर ये छोटा सा एक शहर ही ना कहीं कस्बा है, वहाँ पर ये चालीस रुपया या पचास रुपया का खूब आसानी से सेल कर देते हैं। देखिए अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट की। एक अंडा रोल दो अंडे के साथ बनाने पर कितना खर्च आया टोटल बनाने में, बीस बाईस या पच्चीस मान लीजिए, जैसे पच्चीस नहीं आने वाला है, अधिकतम बीस इक्कीस बाईस यही आएगा। लेकिन आप प्रॉफिट जान लीजिए, यहाँ वीडियो की स्किप मत करिएगा, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको। देखिए तो एक अंडा रोल की कीमत, कीमत कितने की पड़ गई, यहाँ पर कीमत ही डायरेक्ट कर लेते हैं। तो कीमत हो गया बीस बाईस पच्चीस, आप जो भी मान लीजिए, कोई खास कमेंट के विषय नहीं है कि सर नहीं तेईस पड़ रहा है, नहीं पच्चीस पड़ रहा है, थोड़ा इधर उधर आप मान लीजिए। तो आ गया बीस रुपया। तथा सेलिंग कितने का हो रहा है, बेच कितने का हो रहा, बेच रहा है, जिसे विक्रय कितने का कर रहा है। अगर हम चालीस रुपया भी मान लेते हैं तो देखिए उसका लाभ कितना हो गया, वो कितना कमा रहा है। तो चालीस में से बीस निकाल दीजिए। हम एक गणित के रूप में बता रहे हैं, लेकिन आप इसे घबराइए मत, हम आपको मैथ सिखा रहे हैं। उसका बचत हो गया एक अंडा रोल पर बीस रुपया। तथा हमने अपने बातचीत को शुरू किया था, उसी दौरान उसने दस बारह अंडा रोल तैयार करके सेल कर दिया। अर्थात अनुमान यही लगा कि एक अंडा रोल वाला नॉर्मल रूप से भी सत्तर अस्सी या सौ अंडा रोल खूब आसानी से बेच देते हैं। तो देखिए अगर कोई सौ अंडा रोल सेल कर देता है, टोटल यहाँ पर बता रहे हैं, अगर कोई सौ अंडा रोल सेल कर देता है और उसका एक पर प्रॉफिट होता है बीस रुपया का, तो आप टोटल बचत समझ सकते हैं आ गया दो हज़ार रुपया। तथा उनका समय कितना लगता है, मामूली लगभग चार बजे के आसपास वो अपना दुकान खोलते हैं, साढ़े तीन चार के आसपास, और अधिकतम रात आठ साढ़े आठ होते होते उनका काम फिनिश। लेकिन वो बस केवल अंडा रोल ही नहीं सेल करा, तो वहाँ पर चाउमीन था, फुचका था और भी अन्य तमाम थे, लेकिन जो अंडा रोल सेल कर रहा था उसकी हम बात कर रहे हैं। अगर वो सौ भी कर दे रहा है तो दो हज़ार रुपया खूब आसानी से कमा सकता है। अगर सोचिए कि दो हज़ार नहीं तो हो सकता है किसी दिन सेलिंग उसका कम हो, किसी दिन ज़्यादा हो, ऐसे महीने का चालीस पचास हज़ार रुपया खूब आराम से कमा लेता होगा या कोई भी Anda roll वाला आसानी से कमा लेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में आपको कहीं भी किसी भी प्रकार से भ्रमित नहीं किया गया है, नहीं ये कोई फेक वीडियो है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो को प्रेम पूर्वक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।